नमस्कार। आस्क आशीष के अन्य एक एपिसोड में आप सबका स्वागत है। एक बड़ी ही प्यारी पंक्ति याद याद आ रही है। अगर तू मंदिर में बसता है तो फिर मस्जिद में बसता है कौन? यदि तू आरती को सुनता है तो फिर अजान को सुनता है कौन? क्या मुक्ति का एक ही तरीका होता है या मुक्ति के कई तरीके हो सकते हैं? क्या एक शॉर्टकट होता है पर्टिकुलर संप्रदाय के पास कि यदि आप फला फला एक्टिविटीज़ करोगे तो आपको शीघ्र या जल्दी मुक्ति मिल जाएगी? उसी तरह का एक प्रश्न, बड़ा ही एलोबरेटेड प्रश्न राज जी ने पूछा है। अब उन, उनके प्रश्न में तीन चार प्रश्न समाविष्ट है। पहले तो उन्होंने ये पूछा है कि क्या आ, कुछ टिपिकल संप्रदाय वाले जो व्यक्ति होते हैं वो जब वेस्टर्न कंट्रीज़ में जाते हैं, हालांकि वो उनने जो प्रश्न पूछा है राज जी ने, वो भी लग रहा है कि उन्होंने वेस्टर्न कंट्रीज़ में इसे पूछा होगा। उनका ये कहना है कि कुछ टिपिकल संप्रदाय के लोग जब विज़िट करते हैं वहाँ पर, तब वो ये कहते हैं कि पर्टिकुलर फॉर्म में ही भोग लगाना चाहिए, मंत्र जाप को इसी तरह से रटना चाहिए, तभी मुक्ति मिल सकती है। यदि आपने हमारे संप्रदाय को फॉलो किया तो आपको मुक्ति के लिए शॉर्टकट मिल जाएगा। वेज फूड ही खाना चाहिए, सात्विक फूड को ही आपको खाना चाहिए। क्या इस तरह का शॉर्टकट आध्यात्मिक मुक्ति के लिए होता है? यदि सिर्फ मंत्र जाप को स्पेसिफिक मैनर में बोलने से मुक्ति मिलती तो फिर वाल्मीकि जी को तो मुक्ति मिलती ही नहीं। उनको कहा गया था कि उनको राम राम जपना है, लेकिन उन्होंने तो जाप किया था मरा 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 बोलते हुए भी उनको मुक्ति मिल गई। यदि स्पेसिफिक फॉर्म में ईश्वर को भोग लगाने से ही मुक्ति मिलती तो फिर तो कई संप्रदाय ऐसे भी हैं जहाँ पर नॉन वेजिटेरियन फूड का ही भोग लगाया जाता है भगवान को, तो फिर उस संप्रदाय के व्यक्तियों को तो मुक्ति मिलेगी ही नहीं। यदि मुक्ति, मोक्ष या liberation आपके फूड के ऊपर या आपकी लाइफस्टाइल के ऊपर डिपेंडेंट होता तो तो उसका अर्थ ये हो गया कि जो उस संप्रदाय के व्यक्ति नहीं है उनको कभी मुक्ति मिलेगी ही नहीं। और यदि ऐसा होता तो उसका अर्थ उसका अर्थ तो ये हो गया कि जो ईश्वर है वो पार्शियल है, यदि आपने वेजिटेरियन फूड खाया तो आप मुझे पसंद हो, और यदि आपने नॉन वेजिटेरियन फूड खाया तो आप मुझे नहीं पसंद हो। तो जो पार्शियल हो वो ईश्वर कैसे हो सकता है? ईश्वर एक ऐसे तत्व के बारे में बात है जिसके अंदर सब कुछ समाविष्ट है। जो बड़ा से बड़ा गुनाह भी कर रहा है वो व्यक्ति भी ईश्वर को उतना ही प्यारा है जो चैंटिंग कर रहा है। ईश्वर के लिए सभी समान है। तो आप किस तरह की लाइफस्टाइल को जी रहे हो? ऑफ कोर्स मुक्ति के लिए ज्ञान चाहिए और ज्ञान के अवसरों के लिए आपका अंतःकरण या आपका मन शुद्ध होना चाहिए। और उसके लिए शास्त्रों में ये कहा गया है कि यदि आप स्पिरिचुअल पाथ को फॉलो कर रहे हो तो I am repeating again, यदि आपका लाइफ पर्पस सिर्फ और सिर्फ ज्ञान की प्राप्ति है, स्पिरिचुअल लाइफ है, then certain type of foods की आपको खाना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में स्पष्ट कहा गया है। वेल, ओशो रजनीश की डेफिनेशन तो खाने के लिए बहुत ही बढ़िया थी। वो ये कहते थे खाना इतना खाना चाहिए कि खाने के बाद खाने की याद ना आए। कम खाओगे तो भी खाने की याद आएगी, ज़्यादा खाओगे तो भी खाने की याद आएगी। सिर्फ ओशो ही क्यों, भगवत गीता में जब खाने के बारे में बात करने की बात आई तब श्री कृष्ण ने ये नहीं कहा कि आपको फला फूड खाना चाहिए, फला फूड नहीं खाना चाहिए। उन्होंने कहा है युक्ताहार, युक्त आहार खाना है, अर्थात शरीर को जितना ज़रूरी हो उतना खाना खाना है। किस तरह का खाना खाना है वो आपकी सब्जेक्टिव मैटर है, वो आपकी चॉइस है। तो यदि कोई व्यक्ति या किसी संप्रदाय का व्यक्ति आपको ये समझा रहा है कि आपको स्पेसिफिक टाइप ऑफ फूड ही खाना होगा, आपको स्पेसिफिक तरह से ही भगवान को भोग लगाना होगा, तो फिर जो लोग भगवान में मानते ही नहीं है क्या उनकी मुक्ति नहीं होगी? शास्त्र तो ये कहता है कि नास्तिक से नास्तिक आदमी की भी मुक्ति संभव है। जो किसी भी तरह का भोग नहीं लगाता वैसे व्यक्ति का भी यदि अंतःकरण शुद्ध है तो वो मुक्ति को प्राप्त कर ही लेगा। सो बाह्य जो भी चीज़ें हैं, आपने क्या खाना खाया, आपने किस तरह के कपड़े पहने, आपने किस तरह से मंत्र जाप किया, वो सब चीज़ें मुक्ति के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। आपकी अंदर की भावना क्या है वही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यदि आपकी अंदर की भावना जग गई तो आप किसी भी तरह का आचरण क्यों ना कर रहे हो, आप किसी भी तरह की लाइफस्टाइल क्यों ना जप रहे हो, आपको मुक्ति मिल ही जाएगी। और यदि किसी संप्रदाय का व्यक्ति आपको ये समझा रहा है कि आपको स्पेसिफिक तरह से चीज़ों को खाना होगा तो ही मुक्ति संभव है। तो उनको, उनके सामने हाथ जोड़ के उनको प्रणाम कहो, उनकी बातें सुनो, लेकिन मानो मत। दूसरा प्रश्न जो पूछा है वह प्रश्न पूछा है नंदन जी वाला ने, और उन्होंने ये पूछा है, Ashish ji, one of the video you said that south of south of house if there is a large body water तो उससे इश्यू होगा। अब मेरे घर के पीछे ही बहुत बड़ा लेक है जो कि साउथ डायरेक्शन में है, और उस डायरेक्शन में देख के ही मैं स्टडी करता हूँ, तो उसके लिए क्या उपाय है? अच्छा, ये दो प्रश्न उन्होंने पूछ लिए। दूसरा प्रश्न उन्होंने ये भी पूछा है कि साउथ डायरेक्शन में लेक है तो क्या उसकी कोई रेमेडी है? आपको शास्त्र ये कहता है कि जो दोष है तो दोष के उपाय भी होंगे ही होंगे। तो यदि साउथ डायरेक्शन में आपके वहाँ पर लार्ज वाटर बॉडी या लेक है तो उसके लिए शास्त्रों में उपाय भी दर्शाए गए हैं। अब आपको किसी भी तरह का रैंडम उपाय दिखाने से पहले मैं चाहूँगा कि आप कोई विद्वान वास्तु कंसल्टेंट की सलाह लो, क्योंकि वो आपको दिखाएगा कि यदि साउथ डायरेक्शन में लार्ज वाटर बॉडी है तो उसको बैलेंस करने के लिए आपके नॉर्थ डायरेक्शन में या नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में किस तरह का वाटर बॉडी होना चाहिए। साउथ डायरेक्शन में या किसी भी डायरेक्शन में यदि कोई दोष है तो उस दोष के निवारण के लिए दो चीज़ें शास्त्रों में करने की कही गई है। यहाँ पर साउथ की बात है तो हम साउथ की बात करते हैं। जैसे कि साउथ में कहा गया कि इस फायर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने का काम साउथ डायरेक्शन करती है, तो फायर एलिमेंट को ऐड करने से या फिर फायर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने वाले किसी ऑब्जेक्ट को या रेड कलर को या मंगल के यंत्र का उपयोग करके भी आप उस जल तत्व के दोष से छुटकारा प्राप्त कर पाओगे। इतना ही नहीं, आप यदि आपके वास्तु के नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट या वेस्ट डायरेक्शन में वाटर एलिमेंट को क्रिएट करोगे तो उससे भी आपका जो सदर्न पार्ट में लार्ज वाटर एलिमेंट है उससे भी लाभ होगा। यदि आप साउथ डायरेक्शन को फेस करके स्टडी कर रहे हो या आपकी डे टू डे एक्टिविटीज़ कर रहे हो तो आपको शास्त्र में ये कहा गया है कि उससे एग्रेशन बढ़ता है। तो यदि बढ़ने वाले एग्रेशन का आप कोई उपाय भी ले रहे हो तो भी उससे आपको मुक्ति मिलेगी। मेरा स्पष्ट मानना है कि as far as remedies of vastu is concern, आपको आपका पूरा प्लान देखना चाहिए। किसी एक डायरेक्शन में कौन सा दोष है वो समझ के दोष निवारण नहीं करना चाहिए। तो आपके घर का प्लान लेकर आप किसी वास्तु कंसल्टेंट के पास जाना या फिर किसी वास्तु कंसल्टेंट को आपके घर पर बुलाना, वो आपका योग्य मार्गदर्शन कर पाएंगे। बट ऑफकोर्स यदि साउथ डायरेक्शन में लार्ज वाटर बॉडी है तो उसके निवारण है, उससे उतना डरने की आवश्यकता नहीं है। तीसरा और आखिरी प्रश्न जो पूछा गया है वह दिलीप पंड्या जी ने पूछा है और उन्होंने ये पूछा है कि my grand daughter age two years old is born in Dhanu Rashi and Mool nakshatra. Well ऐसे तीन न, तो उन्होंने प्रश्न था क्या मूल नक्षत्र की शांति करवानी चाहिए। ऐसे तीन नक्षत्र है जिसमें यदि किसी भी व्यक्ति का जन्म हो तो उसको नक्षत्र शांति करवानी चाहिए, ऐसा शास्त्रों में स्पष्ट कहा गया है। वो तीन नक्षत्र है आश्लेषा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र और मूल नक्षत्र। यदि किसी व्यक्ति का जन्म इस इन तीन नक्षत्रों में हुआ है तो आपको शास्त्र ये कहता है कि उनके अपने जन्म से लेकर उनके सात साल तक के समय में इन नक्षत्रों की शांति करवा लेनी चाहिए। नक्षत्र शांति करने से उनको पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। यदि आपके भी कोई प्रश्न है तो मेरे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप आपका नाम लिख के वो प्रश्न मुझे भेज देना। जितनी शीघ्रता से मैं आपके प्रश्नों को ले पाऊँगा वो लेने का मैं प्रयास करूँगा। शुभम भवतु। प्रणाम।